हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आपका central bank of India में सेविंग अकाउंट है और आप central bank of India में fd करवाना चाहते हैं या फिर कहीं टर्म डिपॉजिट करवाना चाहते हैं तो आपको central bank of India का ये fd वाला फॉर्म भरना होगा। तो अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस फॉर्म को कैसे भर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं central bank of India branch. आप central bank of India की जिस ब्रांच में आप fd करवाना चाहते हैं उस ब्रांच का नेम यहाँ लिखेंगे। आप जिस दिन बैंक जाएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिखनी होगी। आपका central bank of India में पहले से अकाउंट है तो आपको पासबुक भी मिली होगी, उस पासबुक के ऊपर सीआईएफ नंबर लिखा होगा, वो सीआईएफ नंबर यहाँ आपको लिख देना है। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं customer copy, term deposit account scheme. यहाँ जो है आपको fd लिख देनी होगी यदि आप fd करा रहे हैं तो। आप जितने अमाउंट के आप fd करा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ वर्ड्स में आपको लिख देना है। नेम, यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ आपको लिख देना होगा। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिटेल ऑफ कैश या चेक। आप चेक के जरिए आप fd बना रहे हैं तो यहाँ आपको चेक की डिटेल यहाँ आपको भरकर आप जितने अमाउंट की आप fd बना रहे हैं वो अमाउंट यहाँ आप फिगर में लिख दीजिएगा। इसके बाद आप इधर आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं central bank of India. आप central bank of India के जिस ब्रांच में आप fd करवा रहे हैं उस ब्रांच का नेम यहाँ लिखेंगे। फिर आपको central bank of India में पहले से अकाउंट है तो आपको पासबुक भी मिली होगी, उस पासबुक के ऊपर सीआईएफ नंबर लिखा होगा, वो सीआईएफ नंबर यहाँ आपको लिख देना है। आप जिस दिन central bank of India जाएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी है। जिस दिन आप जाएंगे आप जितने अमाउंट की आप fd करवा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ वर्ड्स में यहाँ आपको लिख देना है। आप कितने टाइम के लिए करा रहे हैं, कितने दिन के लिए, कितने महीने के लिए, कितने साल के लिए, आप देख लीजिएगा। आपको उस हिसाब से यहाँ जानकारी भरनी होगी। जैसे कि मैं एक साल के लिए करा रहा हूँ fd, इसलिए मैंने ए वन डाला है, वन ईयर्स। इसके बाद यहाँ इंटरेस्ट की जो भी मतलब ब्याज मिल रहा होगा वो बैंक के अधिकारी भरेंगे, यहाँ आपको कुछ भी नहीं भरना है। नेम, अकाउंट होल्डर, यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ आपको लिख देना है। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं फॉर ऑफिस यूज ओनली। ये जो नीचे का पोर्शन है ये बैंक के अधिकारी भरेंगे, इसमें आपको कुछ नहीं भरना है। फिर आप इधर आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं central bank of India term deposit application for existing customer. आपका central bank of India की जिस ब्रांच में आप fd कराना चाह रहे हैं उस ब्रांच का नेम यहाँ लिखेंगे। आपका central bank of India में पहले से अकाउंट है तो आपको पासबुक भी मिली होगी, उस पासबुक के ऊपर जो सीआईएफ नंबर लिखा है वो सीआईएफ नंबर यहाँ आपको लिखना होगा। आप जिस दिन बैंक जाएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। कस्टमर टाइप में यहाँ आपको इंडिविजुअल पर टिक कर देना है। जितने अमाउंट के आप fd करा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ वर्ड्स में यहाँ आपको लिख देना होगा। जितने अमाउंट के आप fd करा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ फिगर में यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद आप इधर आएंगे, आप जितने महीने या साल के लिए आप fd कराना चाहते हैं आप उस हिसाब से इन कॉलम्स को भरिएगा। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं मोड ऑफ ऑपरेशन। आप fd कराने खुद जा रहे हैं तो यहाँ आपको सेल्फ टिक कर देना है। फिर ये आपको पांचवें कॉलम पे यहाँ टिक कर देना है, please auto renew the deposit on maturity as per bank rule.
फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नेम ऑफ एप्लीकेंट, यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ आपको लिख देना है। सिग्नेचर, यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर यहाँ आपको कर देने होंगे। आपका central bank of India में पहले से सेविंग अकाउंट है तो यहाँ जो है आपको अपने सेविंग अकाउंट का अकाउंट नंबर यहाँ आपको लिख देना है। फिर आप नीचे आएंगे, आप यदि पचास हज़ार से ज़्यादा की fd करा रहे हैं तो यहाँ जो है आपको अपने पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ आपको लिख देना है। मोबाइल नंबर, यहाँ जो है आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। नॉमिनी, यानी कि यदि आपको कुछ हो जाए तो ये जो आप fd करा रहे हैं या fd का पैसा किसे मिले यदि आपको कुछ हो गया तो, तो यहाँ जो है नॉमिनी की डिटेल भरनी पड़ेगी। नॉमिनी आप जिसको बना रहे हैं उसका नेम यहाँ आपको लिख देना है। नॉमिनी की एज क्या है वो यहाँ आपको लिखनी होगी। नॉमिनी के साथ आपका रिलेशनशिप क्या है वो यहाँ आपको लिख देना है। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एप्लीकेंट सिग्नेचर, यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। ये सारी चीज़ें आप इस फॉर्म में भर देंगे तो आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आयो पसंद तो यार लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।